Hello good morning students. I hope कि अपना प्रीवियस जो आपको जो काम दिया गया था, जो होमवर्क आपने अभी तक करवाया जा रहा है आपको रेगुलर, वो आप कर रहे होंगे। और जिन बच्चों ने होमवर्क करना स्टार्ट नहीं किया है वो अपना होमवर्क करना स्टार्ट कर दें। आपकी इससे पहले जो है एक्सरसाइज है 1.3 तक की एक्सरसाइज के सॉल्यूशन आपके पास भेजे जा चुके हैं। और जो बच्चे ग्रुप में बाद में ऐड हुए हैं वो हमारे टीपीएस जो हमारा TAGORE PUBLIC SCHOOL की एप्लीकेशन है उसके ऊपर जो हमारा ई लर्निंग है वहाँ से भी अपना होमवर्क चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ भी आपकी वीडियोस और आपका जो पीडीएफ फॉर्मेट है सॉल्यूशन का वो आपको वहाँ पे सब्जेक्ट वाइज अवेलेबल हो जाएगा। ओके, तो आज हम स्टार्ट करेंगे कि हमें Integers में डिवाइड करना है, हमें डिवाइड्स के बारे में पढ़ना है कि हम जब आप किसी इंटीजर को डिवाइड करते हैं तो आपके पास में क्या रिजल्ट आता है, उस चीज़ के बारे में आपको आज चेकआउट करना है। ठीक है, तो कहता है आपको यदि आप किसी इंटीजर को, है ना, किसी पॉजिटिव इंटीजर को माइनस इंटीजर से डिवाइड करते हैं या किसी माइनस इंटीजर को पॉजिटिव से डिवाइड करते हैं तो आपके पास में रिजल्ट क्या आएंगे, दोनों के दोनों इक्वल आएंगे। ठीक है, इक्वल रिजल्ट्स आएंगे। और यहाँ पे हमारे पास में जो बी की वैल्यू है वो ज़ीरो नहीं होनी चाहिए। जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल लें, फोर को आपने डिवाइड किया माइनस के टू से या माइनस फोर को आपने डिवाइड किया टू से, ये भी मेरे पास कितना आ जाएगा माइनस का टू और ये भी मेरे पास कितना आ जाएगा माइनस का टू। तो मेरे पास दोनों दोनों रिजल्ट्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। ठीक है, सेकंड आपको कह सकता है कि आपके पास में माइनस इंटीजर को जब आप माइनस के इंटीजर से डिवाइड करते हैं या फिर प्लस के इंटीजर को जब आप प्लस के इंटीजर से डिवाइड करते हैं तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, सेम आएगा। ठीक है, कि माइनस के फोर अपॉन में minus two equals to four upon two, तो इसको जो आपने माइनस माइनस क्या हो गया आपके पास में प्लस हो गया, टू आ गया, और यहाँ से भी आपके पास में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट हमारे पास में है कि zero is divide by a, यदि आप जीरो को ए से, जीरो नंबर जीरो को आप किसी भी इंटीजर से डिवाइड करेंगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, हमेशा ज़ीरो आएगा। लेकिन ज़ीरो से आप किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं कर सकते। ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। हमारे पास जो रिजल्ट आएगा ऐसा क्या आ जाएगा, नॉट डिफाइन आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास में है कि जब कोई इंटीजर हमें दे रखा है और उसको यदि आप वन से डिवाइड करते हैं, किससे डिवाइड करते हैं, सिर्फ वन से डिवाइड करते हैं, तो आपके पास में जो जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, एज इट इज आपका इंटीजर ही आ जाएगा। जो भी आपका, जैसे मान लो आपने किया माइनस के फाइव अपॉन में वन से डिवाइड किया तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, माइनस का फाइव। फोर अपॉन में वन से आपने डिवाइड किया तो आपके पास क्या गया, फोर। ठीक है, तो इसमें आपके पास में रिजल्ट चेंज नहीं होता।
दूसरा एक छोटी सी छोटी सी बात जो हमारे पास डिवाइड्स करते समय ध्यान रखना है Integers के टर्म में, वो हमारे पास में क्या है कि जब भी आप किसी प्लस की वैल्यू को डिवाइड करेंगे प्लस के रिजल्ट से, जैसे आप मल्टीप्लाई कर रहे थे कि प्लस की वैल्यू को आपने मल्टीप्लाई किया प्लस से, तो आपके पास क्या रिजल्ट आता था, प्लस। उसी तरीके से प्लस की वैल्यू को जब आप डिवाइड करेंगे किससे, प्लस की ही रिजल्ट से डिवाइड करेंगे तो आपके पास में प्लस आएगा। यदि प्लस के रिजल्ट को आप माइनस रिजल्ट को यदि आप माइनस के रिजल्ट से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है। उसके बाद में यदि आप माइनस के इंटीजर को प्लस के इंटीजर से क्या करेंगे, क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे प्लस के इंटीजर से, तो भी आपके पास क्या आएगा, माइनस आएगा। और माइनस के इंटीजर को यदि आप माइनस से डिवाइड करते हैं तो आपके पास में क्या आएगा, प्लस आएगा। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है बहुत ही सावधानी के साथ। आपको इन क्वेश्चंस में जो आपके साइन हैं उनको बिल्कुल ध्यान में रखते हुए आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो अब हम सोल्व करते हैं जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आज उसको सोल्व करेंगे। कुछ क्वेश्चन है हमारे पास में और इसकी कुछ आप भी अपनी तरफ से भी कुछ एग्जाम्पल या कुछ क्वेश्चन बना के आप उनको सॉल्व कर सकते हो। माइनस थर्टी को जब आप टेन से डिवाइड करते हैं तो आपके पास क्या आएगा, माइनस थर्टी अपॉन में टेन, जीरो से जीरो कैंसिल हो गई, क्या बच गया, माइनस का three. Fifty divide by minus five, fifty upon में माइनस फाइव, तो फाइव से फाइव से वन पे गया और फिर जीरो लग गया और माइनस साइन है तो हमारे पास क्या गया, माइनस का टेन आ गया। Minus thirty six divide by minus nine, minus minus तो प्लस हो जाएगा, थर्टी सिक्स हमारे पास किस पे चला जाएगा, फोर पे कैंसिल आउट हो जाएगा। Minus forty nine divide by forty nine, minus का फोर्टी नाइन अपॉन में फोर्टी नाइन कैंसिल हो गया, वन आ गया और वन के साथ हमारे पास सिंबल क्या है यहाँ पे माइनस, तो हमारे पास क्या सिंबल आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, क्योंकि माइनस और प्लस की वैल्यू को जब आप डिवाइड करते हैं तो आपके पास क्या आता है, माइनस रिजल्ट आता है। Thirteen divided by minus two plus one, तो हमारे पास सबसे पहले तो हम इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, तो minus two plus one, minus का टू प्लस का वन क्या बच गया, माइनस का वन बच गया, तो thirteen upon minus one equals to minus का थर्टीन। ओके, नेक्स्ट हमारे पास में है जीरो अपॉन में माइनस ट्वेल्व। जीरो में जब आप किसी भी नंबर से भाग देते हैं one two three four five up to infinite, तो हमारे पास क्या आएगा, जीरो ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास में क्या है, माइनस थर्टी वन को आपको डिवाइड करना है minus thirty plus minus one से, तो सबसे पहले इस पूरे ब्रैकेट को सोल्व आउट करेंगे तो हमारे पास इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, माइनस थर्टी वन आ जाएगा। तो माइनस थर्टी वन को जब आप माइनस थर्टी वन से डिवाइड करेंगे तो माइनस माइनस प्लस और thirty one divide by thirty one is equals to one हो जाएगा, ठीक है। तो minus thirty six is divide by twelve is divide by three.
तो सबसे पहले ब्रैकेट वाले को सोल्व करेंगे, minus thirty six divide by twelve, तो करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा थ्री। अब थ्री को डिवाइड करना है थ्री से, माइनस का three divide by three, minus three upon three equals to क्या आ गया हमारे पास, माइनस का वन आ गया। नेक्स्ट हमारे पास में माइनस सिक्स प्लस में five is divided by minus two plus one. सबसे पहले ब्रैकेट्स को सॉल्व कर लेते हैं, माइनस का सिक्स प्लस में वन प्लस फाइव और माइनस टू प्लस में वन। तो हमारे पास क्या है, माइनस का one is divide by minus one is equals to हमारे पास क्या आ गई वैल्यू वन आ जाएगी। माइनस माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ओके स्टूडेंट्स, I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, ये पैटर्न भी समझ में आ गया होगा। कल हम इससे आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके।